भारत का पूर्वो तरभाग अपने 3P यानि बीस, फ्रोग्रिस और प्रोस्पेरिटी की नई पहचान बनाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की विजनरी लीरिशिप में विकास का ग्रोथ एंजन बनने की क्षमता के साथ आत्म निर्भर भारत का बन रहा है मजबूत आधार अब पूरा नर्दीस विकास की राह पर आगे बढ़ रहा है और असम इसमें प्रमुख भूमी का निभा रहा है समरिद्ध और आत्म निर्भर भारत को लगातार मजबूती देते असम सहित पूरे नौथीस्ट रीजन में LPG की मांग तेजी से बढ़ रही है प्रतिवर्ष लगभग 730 TMT LPG की मांग बाला एक शेत्र अपने स्रोतों से सिर्फ करीब 27 पृतिशत की पूर्ती ही कर बाता है शेश मांग की पूर्ती उतपादों के आयात और LPG टैंक ट्रकों द्वारा की जाती है इसी को ध्यान में रखकर पश्चिमी असम के बोंगाई गाओं में स्थित Indian Oil के Research and Development Center द्वारा विश्व प्रसिद इंडेन Maximization Unit यानी Indmax किया गया है विक्सिद Indmax में होती है अद्वितिय क्षमता हेवी फीड स्टॉक से LPG और उच ओक्टेन गयासूलीन के उतपादन की लगभग 2600 करोड रुपे की लागत से बनी इस यूनिट के निश्पादत से रिफाइनरी की क्रूड प्रोसेसिंग बढ़कर हो जाएगी 2.35 mmTPA से 2.7 mmTPA .74 mmTPA Indmax यूनिट के निश्पादन से रिफाइनरी के LPG उतपादन में होगी 4 गुना से जादा फृत्धी लगभग 55 पृतिशत बढ़ेगी इस क्षेत्र में क्लीन और ग्रीन LPG इंधन की आपूर्ती ओइल इंडिया द्वारा दिब्रुगर जिले के मधुभन में 490 करोड रुपे की लागत से कच्चे तेल के भंडारन के लिए dehydration facility के साथ secondary tank farm, STF और effluent treatment plant का निर्मान STF द्वारा लगभग 40,000 किलो लीटर crude oil का सुरक्षित भंडारन तो होगा ही साथ ही oil इंडिया द्वारा उतपादित wet crude oil से बनने वाला पानी भी अलग होगा इसके effluent treatment plant ETP को प्रते दिन 7,200 किलो लीटर का संचालन करने के लिए डिजाइन किया गया है जबकि इसकी परिचालन क्षमता होगी 5,400 किलो लीटर प्रते दिन इस प्रोजेक्ट से oil के लिए कच्चे तेल के भंडारन की बढ़ी हुई सुरक्षा होगी सुनिश्चित लिफ्टर गैस की सप्लाई की सुविधा के लिए लगभग 132 करोड रुपे की लागत से परिकल्पना की गई थी हेविधा गाउं गैस कंप्रेसर स्टेशन GCS की साथ ही ये GCS वार्शिक 16,500 मीटरिक टन कच्चे तेल के उत्पादन में व्रिधी के माध्यम से हाइड्रो काबन उत्पादन में भी देगा योगदान भविष्य में असम में उर्जा के सेक्टर में होने वाली अप्रत्याशित व्रिधी जिससे टेकनिकल और स्किल्ड मैन पावर की बढ़ेगी जरूरत इस जरूरत की पूर्ती के उद्देश से असम सरकार द्वारा धेमाजी में 276 बीघा कैंपस क्षेत्र में 44.9 करोड रुपे की प्रारंभिक लागत से हुआ है स्थापित राज्य का सात्मा और उत्तरी तट का पहला गवर्मेंट एंजिनेरिंग कॉलेज धेमाजी एंजिन कुची में असम सरकार द्वारा ही 16 बीघा कैंपस क्षेत्र में 54.7 एक करोड रुपे की प्रारंभिक लागत से राज्य के आठवें गवर्मेंट एंजिनेरिंग कॉलेज का होगा निर्माण यहां भी तीन बीटेक कोर्स सिविल, मेकानिकल और कम्प्यूटर साइंस एंड इंजिनेरिंग की होगी पढ़ाई जिसे राज्य में गुणवत्ता पून इंजिनेरिंग शिक्षा को मिलेगा बढ़ावा आत्म निर्भर भारत के लक्ष को पाने के उद्देश से शुरू हुए असम के इन प्रोजेक्ट्स ने खोले हैं प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार के भी कई द्वाग असम के विकास को मिल रही है नई गती और असम वासियों के लिए बन रही है समरिधी की नई संभावना है आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी कर रहे हैं इंडेन मैक्सिमाइजेशन यूनिट, डिहाइडरेशन फसिलिटी के साथ सेकंडरी टैंक फार्म, स्टीएफ और एफ्लूंट ट्रीट्मेंट प्लांट, एबं गैस कंप्रेसर स्टेशन हेविदा गाव माकुम को, राष् आज आज़।